नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ahamasmi यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं Manoj dutt और नेट के जो संस्कृत का पेपर है code 25, उसमें से एक टॉपिक को लेकर जो यूनिट वन है उसी में उपनिषद जो टॉपिक है उसको लेकर आज मैं यहाँ पर उपस्थित हुआ हूँ। तो चलिए दोस्तों जानते हैं उपनिषद के बारे में। उपनिषद शब्द जो है दोस्तों वो उप और नी उपसर्ग पूर्वक सद धातु से मिलकर बना है। इसमें क्विप प्रत्यय लगा हुआ है और उससे उपनिषद शब्द बनता है, जिसका एक अर्थ लिया जाता है रहस्य विद्या, ठीक है। या फिर उप माने होता है समीप में, सद माने होता है बैठना। तो गुरु के समीप बैठकर जिस ज्ञान को प्राप्त किया जाता है या गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया गया ज्ञान जो है उसी को उपनिषद कहा जाता है। अब जो सद धातु है उसके तीन अर्थ होते हैं। एक तो होता है विशरण, विशरण का मतलब है नाश। एक इसका अर्थ है गति, गति माने मतलब गति करना ज्ञान या प्राप्ति के विषय में। और एक इसका अर्थ है अवसादन, यानी कि शिथिल कर देना। तो शंकराचार्य जी जो हैं वो ईशावास्य उपनिषद के भाष्य का आरंभ करते हुए कहते हैं कि उपनिषादयति सर्वा अनर्थकरम सर्व अनर्थकरम संसारम विनाशयति संसार कारणभूताम अविद्याम च शिथिलयति ब्रह्मम च गमयति स उपनिषद है। तो इस तरह से उपनिषद के तीनों ही अर्थों में, शब्द धातु के सद धातु के तीनों ही अर्थों में उपनिषद शब्द की व्युत्पत्ति करते हुए, उसकी व्याख्या करते हुए वो कहते हैं उपनिषादयति सर्वान अनर्थकरम, ठीक है, संसारम विनाशयति। इस तरह से कि गुरु के समीप जाकर जो है सभी संसार के सभी अनर्थ जो हैं, अनर्थकरी जो विद्या है, अविद्या है, उसका नाश कर देते हैं। संसार कारणभूताम अविद्याम च शिथिलयति, ठीक है, संसार का कारणभूत जो संसार अगर कार्य है तो इसका जो कारण होगा वो अविद्या है, ठीक है। तो संसार की कारणभूत अविद्या के प्रतिबंधनों को जो है शिथिल कर देता है जो जो ज्ञान, वह ज्ञान जिसमें है वह है उपनिषद। और ब्रह्मम च गमयति, ब्रह्म की ओर जो ले जाता है, ब्रह्म की ओर गति जो कराता है उसे कहेंगे हम उपनिषद, ठीक है। तो ईशावास्य उपनिषद के भाष्य का आरंभ करते हुए शंकराचार्य जी ने जो है उपनिषद शब्द की व्याख्या की है। अब upnishadon ki Sankhya के विषय में अनेक मत हैं। जैसे मुक्तिकोपनिषद बताता है कि कुल मिला के 108 उपनिषद थे। यदि आप जो गीता प्रेस की जो कल्याण जो पुस्तक जो रिलीज होती थी वहाँ से, उसका जो उपनिषद अंक यदि आप देखेंगे तो उसमें 220 तक upnishadon ki Sankhya बताई गई है, ठीक है। और उपनिषद वाक्य महाकोश में 223 upnishadon ki Sankhya बताई गई है। प्राचीनता यदि हम देखें तो मुख्य रूप से 14 उपनिषद जो है हमें दिखाई देते हैं और उनमें से भी यदि महत्वपूर्ण की यदि बात करें जिन पर शंकर का भाष्य है, वो 10 उपनिषद ऐसे हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और इम्पोर्टेंट है। मतलब कि इन्हीं 10 उपनिषदों पर ही शंकराचार्य का भाष्य हमें मिलता है। कौन कौन से हैं वो 10 उपनिषद? इस एक कारिका है इससे संबंधित, ईशकेन कठ प्रश्न मुंड मांडुक्य तित्तिरिः ऐतरेयं च छांदोग्यम आरण्यकम तथा। तो ये दस उपनिषद हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण हैं और इन्हीं पर शंकर का भाष्य मिलता है। अन्य चार उपनिषद यदि हम चौदह उपनिषदों की बात करें तो अन्य चार उपनिषद भी हैं, कौशितक्य उपनिषद, श्वेताश्वतर उपनिषद, मैत्रायणी उपनिषद और महानारायणी उपनिषद। तो इस तरह से इनकी संख्या चौदह हो जाती है और बाकी अलग अलग जो ग्रंथों में अलग अलग upnishadon ki Sankhya बताई गई है वो तो है ही, मुख्य रूप से चौदह हैं और शंकर का भाष्य जो है दस पर मिलता है, ये आपको याद रखना है। यदि हम इन उपनिषदों का संक्षिप्त में परिचय प्राप्त करने का यदि प्रयास करें या इनका जो है परिचयात्मक वर्णन यदि करने का प्रयास करें तो पहले जो है हम इनको इस आधार पर इनका विभाजन कर देंगे कि कौन सा उपनिषद किस वेद से संबंधित है। ठीक है, तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जैसे ऋग्वेद, चार वेद हैं हमारे पास, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। यजुर्वेद के दो भाग हैं, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। तो उपनिषद जो है इनको हम वेदों के आधार पर कि कौन सा उपनिषद किस वेद से संबंधित है, इस प्रकार इसका विभाजन करते हैं। ऋग्वेद के दो उपनिषद हैं, ऐतरेय उपनिषद और कौशितक्य उपनिषद। यजुर्वेद के दो भाग हैं, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद, जिसमें से शुक्ल यजुर्वेद के दो उपनिषद हैं, ईशावास्य उपनिषद और बृहदारण्यक उपनिषद। और कृष्ण यजुर्वेद के चार उपनिषद हैं, तैत्तिरीय उपनिषद, kathopanishad, श्वेताश्वतरीय उपनिषद, मैत्रायणी उपनिषद, मतलब पांच उपनिषद हैं। एक है महानारायणी उपनिषद। तो कृष्ण यजुर्वेद के पांच उपनिषद हैं। सामवेद के दो उपनिषद हैं, केन उपनिषद और छांदोग्य उपनिषद। ठीक है, कितने हो गए? पाँच दो सात, आठ नौ दस ग्यारह हो गए। और तीन जो चौदह में से बच गए वो तीन अथर्ववेद के हैं, मुंडक मुंडकोपनिषद, मांडुक्योपनिषद और प्रश्नोपनिषद, ये अथर्ववेद के हैं। तो इस तरह से चौदह उपनिषदों को वेदों के आधार पर, वेदों से संबंध होने के आधार पर उनका विभाजन इस प्रकार से किया गया है। यदि हम इनमें से सबसे विशालकाय उपनिषदों की बात करें, मतलब जो सबसे बड़े उपनिषद हैं वो हैं बृहदारण्यक उपनिषद और छांदोग्य उपनिषद। और यदि हम छोटे उपनिषदों की बात करें तो ईश ईशावास्य उपनिषद, केनोपनिषद और मांडुक्य उपनिषद, ये बहुत छोटे छोटे हैं, जिनमें कि अठारह श्लोक, छः श्लोक इस तरह से जो है कुछ इनमें बहुत ही छोटे छोटे हैं। लेकिन ज्ञान की यदि हम बात करेंगे तो ज्ञान की दृष्टि से बहुत ही गंभीर ये उपनिषद हैं। ठीक है, चलिए अब हम एक एक करके इन सभी वेदों का संक्षिप्त में परिचय प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले ऋग्वेद के उपनिषद, और ऋग्वेद के उपनिषदों में से भी सबसे पहले आएगा हमारे पास ऐतरेय उपनिषद। ठीक है, चलिए अब ऐतरेय उपनिषद जो है दोस्तों वो ऋग्वेद के ऐतरेय आरण्यक के द्वितीय खंड से, द्वितीय खंड के चौथे अध्याय से छठे अध्याय तक है। उसको ऐतरेय उपनिषद के नाम से जाना जाता है। मतलब तीन अध्याय इसमें आ गए, चौथा अध्याय, पांचवा अध्याय और छठा अध्याय, और इस तरह से तीन अध्याय हैं इसमें। और महीदास ऐतरेय के नाम पर इसका नाम जो है ऐतरेय उपनिषद पड़ा है। प्रथम जो अध्याय है वह तीन खंडों में है और बाकी के जो दो अध्याय हैं वो एक एक खंड में है। कुल मिला के इसमें हो गए पांच खंड। ठीक है, पहला अध्याय जो है मतलब कि जो चौथा अध्याय है तीन अध्याय क्योंकि हैं इसमें, पहला अध्याय का मतलब जो चौथा अध्याय है उसमें विश्व की उत्पत्ति का विवेचन है। स ईक्षत लोकानु सृजा इति, इस तरह से विश्व की उत्पत्ति संबंधी विचार इसमें दिए गए हैं। दूसरा अध्याय यानी कि जो पांचवा अध्याय है, ठीक है, उसमें जन्म, जीवन, मरण का निरूपण और पुरुषों के तीन जन्मों का निर्देश उसमें दिया गया है। और तीसरा अध्याय यानी कि जो छठा अध्याय है उसमें आत्मा के स्वरूप का वर्णन किया गया है। और इसी ऋग्वेद के ऐतरेय उपनिषद में प्रज्ञानम ब्रह्म जो हमें वेद जो वाक्य मिलता है, महावाक्य मिलता है, वो प्रज्ञानम ब्रह्म, प्रज्ञान ही ब्रह्म है, यह जो हमें महावाक्य मिलता है ये क्या है, ऋग्वेद के ऐतरेय उपनिषद का ही है। दूसरा जो उपनिषद है ऋग्वेद का वो है कौशितकी उपनिषद, ठीक है। और कौशितकी उपनिषद जो है कौशितकी आरण्यक के तीसरे अध्याय से लेकर के छठे अध्याय तक का भाग है, यानी कि चार अध्याय इसमें आ जाएंगे, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा, ठीक है। इसी को कौशितकी ब्राह्मण्योपनिषद भी कहते हैं। चार अध्याय हैं इसमें और चार अध्यायों में इक्यावन खंड हैं। पहले अध्याय मतलब कि चौथे अध्याय में सात खंड हैं, नहीं तीसरे अध्याय में सात खंड हैं, चौथे अध्याय में पंद्रह खंड हैं, पांचवें अध्याय में नौ खंड हैं और बी जो छठा अध्याय है उसमें बीस खंड हैं, ठीक है। तो पूर्ण रूप से गद्यात्मक है। और चलिए अब ये जानते हैं कि इन चारों अध्यायों में क्या-क्या वर्णन है। तो पहला अध्याय यानी कि जो तीसरा अध्याय है उसमें देवयान, पितृयान, जो कि पितृयान यानी कि मृत्यु के बाद का जो मार्ग है, ठीक है, उनका वर्णन है। दूसरा अध्याय यानी कि जो चौथा अध्याय है उसमें आत्मा के प्रतीक प्राण का विवेचन है। प्राणो ब्रह्मेति ह स्माक कौशितकी, इस तरह से उसमें वाक्य मिलता है। तीसरा अध्याय यानी कि जो पांचवा अध्याय है उसमें इंद्र के प्रतर्दन को ब्रह्म विद्या, मतलब इंद्र के द्वारा प्रतर्दन को ब्रह्म विद्या सिखाना, प्राण विद्या के बारे में वर्णन, ये सब वहाँ पर दिया गया है। और चौथे अध्याय यानी कि जो छठा अध्याय है उसमें अजातशत्रु बाला की आख्यान है और उसमें परब्रह्म का विवेचन किया गया है, इसीलिए इसको ज्ञान कांडात्मक होने से कौशितक्य उपनिषद कहा गया है। यदि हम यजुर्वेद के उपनिषदों की बात करते हैं तो सबसे पहला जो उपनिषद उसमें आता है वो है ईशावास्य उपनिषद, ठीक है। ईशावास्य उपनिषद जो है वो शुक्ल यजुर्वेद संहिता का चालीसवां अध्याय जो है, चालीस ही अध्याय हैं उसमें, और चालीसवां अध्याय अंतिम अध्याय जो है वह शुक्ल यजुर्वेद संहिता का मतलब ईशावास्य उपनिषद के नाम से जाना जाता है। और इसमें अठारह मंत्र हैं और अठारह मंत्रों में बहुत अच्छा जो है ज्ञान विषयक, आत्म विषयक वर्णन उसमें किया गया है। बृहदारण्यक उपनिषद की बात करें तो शतपथ ब्राह्मण के अंतिम छह अध्याय। अब आप देखेंगे कि जो शुक्ल यजुर्वेद में चालीस अध्याय हैं और चालीसवें अध्याय, चालीसवां जो अध्याय है अंतिम अध्याय वह उपनिषद है। यहाँ पर भी शतपथ ब्राह्मण है और इसके भी अंतिम छः जो अध्याय हैं वो बृहदारण्यक उपनिषद के हैं। तो इसीलिए इन उप उपनिषदों को वेदांत भी कहा जाता था, क्योंकि वेद के अंतिम भाग में जो ज्ञानात्मक बातें होती थी उन्हें उपनिषद के रूप में, उपनिषद के नाम से जाना गया, तो इसलिए इनको वेदांत भी कहते हैं, ठीक है। वेदांत माने उपनिषद, ठीक है। अब ये जो शतपथ ब्राह्मण के अंतिम छः अध्याय हैं ये छह अध्याय, दो दो अध्याय इस तरह से यदि हम बांट देंगे, दो दो की जोड़ी बना देंगे तो तीन भागों में विभाजित होंगे। तो इस तरह से दो दो अध्यायों का एक कांड, ठीक है, तो इस तरह से कुल मिला के हो जाएंगे तीन कांड। तो तीन इसमें कांड हैं, मतलब एक कांड में दो अध्याय, और तीन कांडों में से तीन कांडों के नाम क्या हैं? पहला है मधुकांड, एक है याज्ञवल्क्य कांड और एक है खिल कांड, ठीक है। और अब बात करते हैं कि इन कांडों में वर्णन किस प्रकार से है जिसको कि, जिससे कि इसको उपनिषद कहा गया। तो जो पहला अध्याय है उसमें उसमें छह ब्राह्मण हैं, ठीक है। और अश्वमेध यज्ञ, आत्मा से जगत की उत्पत्ति, प्राण की श्रेष्ठता, आत्मा की व्यापकता, ये जो है पहले अध्याय में वर्णन है। उसके बाद जो दूसरा अध्याय है उसमें भी छह ब्राह्मण हैं, उसमें गार्ग्य यानी कि बालकी बालाकी और अजातशत्रु संवाद है, जहाँ पर आत्मविषयक वर्णन है। याज्ञवल्क्य मैत्रेयी संवाद है, जहाँ पे नवा अरे पत्ती हुई इस तरह से वहाँ पर उनका संवाद चलता है, ठीक है। और पांचवें अध्याय में मधु विद्या का विवेचन इसमें किया गया है, पांचवें ब्राह्मण में यदि हम कहें तो। और इसके बाद जिसमें क्या कहा गया है, अयमात्मा सर्वेषां भूतानां मधुः, आत्मनः सर्वाणि भूतानि मधुः, इस तरह से वहाँ पर वर्णन दिया गया है, ठीक है। तो ये एक प्रश्न यहाँ से बन जाता है कि गार्ग्य बाला की संवाद कहाँ है, अजात शत्रु संवाद कहाँ है, याज्ञवल्क्य मैत्रेयी संवाद कहाँ है। तो ये सब हमें मिलता है, कहाँ पर मिलता है ये सब हमें बृहदारण्यकोपनिषद में मिलता है। और बृहदारण्यकोपनिषद में जो छः अध्याय हैं उनमें से दूसरे अध्याय में ये सारे वर्णन हैं। तीसरे अध्याय में इसमें नौ ब्राह्मण हैं और विदेहराज जनक की सभा में, आप याद रखिएगा एक एक टॉपिक को कि कौन सा टॉपिक कहाँ है, बृहदारण्यकोपनिषद से कौन कौन से टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो कि आत्मविषयक हैं, जो कि इसको एक उपनिषद बनाते हैं। तो तीसरे अध्याय में विदेहराज जनक की सभा में याज्ञवल्क्य दार्शनिक शास्त्रार्थ है और याज्ञवल्क्य और गार्गी का प्रश्नोत्तर भी वहाँ पर है, जो जो कि ज्ञान कांडात्मक है, मतलब जो कि आत्मविषयक है, चर्चा है वहाँ पर। चौथे अध्याय में छह ब्राह्मण है, उसमें याज्ञवल्क्य के द्वारा जनक को ब्रह्मोपदेश दिया गया है और याज्ञवल्क्य मैत्रेयी प्रश्नोत्तर वहाँ पर है। पांचवें अध्याय में पंद्रह ब्राह्मण हैं और ब्रह्म प्रजापति परलोक आदि विषयक विचार वहाँ पर किया गया है। और छठे अध्याय में पांच ब्राह्मण हैं और श्वेतकेतु आरुणेय तथा प्रवाहण जैवली जो कुरु नरेश थे उनका संवाद वहाँ पर है और जहाँ पर देवयान और पितृयान का वर्णन किया गया है। और ये जो उपनिषद है बृहदारण्यक उपनिषद, इसके प्रमुख ऋषि कौन है? याज्ञवल्क्य हैं, ठीक है। चलिए अब तैत्तिरीय उपनिषद की बात करते हैं। तैत्तिरीय उपनिषद जो है इसके तैत्तिरीय आरण्यक जो है उस तैत्तिरीय आरण्यक के दस प्रपाठकों में से सात में, सातवें से लेकर नवा प्रपाठक जो है, ये तीन प्रपाठक सात आठ नौ, ये प्रपाठक मैंने अध्याय, ये तीन अध्याय जो हैं तैत्तिरीय उपनिषद के नाम से जाने जाते हैं। तीन अध्याय हो गए इसमें, सातवां अध्याय, आठवां अध्याय और नवा अध्याय, जिसमें कि सातवां अध्याय है शिक्षावल्ली जिसमें बारह अनुवाक हैं। नवा जो अनुवाक है, नहीं, आठवां जो अध्याय है उसमें उसका नाम है ब्रह्मानंदवल्ली जिसमें कि नौ अनुवाक हैं। और नवा जो अध्याय है, जो प्रपाठक है, उसका नाम है भृगुवल्ली और इसमें दस अनुवाक हैं और इसीलिए इसको इसमें आत्मविषयक वर्णन किया गया है, इसलिए इसको तैत्तिरीय उपनिषद के नाम से जाना गया है। शिक्षावल्ली जिसमें कि बारह अनुवाक हैं, उनमें किस तरह का वर्णन है? तो शिक्षावल्ली जो है इसमें ग्यारह अनुवाकों में उपदेश दिए गए हैं और जितने भी सत्यम वद धर्मम चर स्वाध्यायान मा प्रमदः आचार्याय प्रियम धनम धनम आहृत्य प्रजातंतु माम व्यवच्छेत्सिहि सत्यान्न प्रमदितव्यम धर्मान्न प्रमदितव्यम मातृदेवो भव आचार्य देवो भव अतिथि देवो भव, ये जितने भी वाक्य जो हमें आज सुनाई देते हैं कि वेदों में ये कहा गया है, शास्त्रों में ये कहा गया है, उपनिषदों में ये कहा गया है, ठीक है, यान्यवन यानी अनवद्यानि कर्माणि तानि सेवितव्यानि नो इतराणि, ये सभी जो वर्णन है ये हमें शिक्षावल्ली में मिलता है। और शिक्षावल्ली किसकी? तैत्तिरीय आरण्यक के सातवां अध्याय जो है उसकी शिक्षावल्ली है जिसमें बारह अनुवाक हैं, वहाँ इस तरह का वर्णन ये हमें सब मिलता है। तो ये प्रश्न हमेशा आते हैं कि ये वाक्य जैसे कि मातृदेवो भव वाक्य कहाँ है, किस वेद से लिया गया है, या फिर किस उपनिषद का विधि वाक्य है, ठीक है, या फिर किस उपनिषद के, ये तैत्तिरीय उपनिषद के किस अध्याय से यह लिया गया है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि तैत्तिरीय उपनिषद के तीन ही अध्याय हैं तैत्तिरीय उपनिषद में, और जिसमें से सातवें अध्याय का नाम शिक्षावल्ली है, वहाँ से ये लिए गए हैं। ब्रह्मानंदवल्ली में ब्रह्म को सत्य, आनंद, ज्ञान और अनंत कहकर उसे उससे जो है क्रमशः आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, वनस्पति, अन्न और पुरुष आदि की उत्पत्ति का वर्णन किया गया है। सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म आनंदम ब्रह्मणो विद्वान रसैव सह रसो वै सह और रसम ह्वेयायम लब्ध्वानंदी भवति, ये जितने भी वाक्य हैं ये सब ब्रह्मानंदवल्ली से लिए गए हैं तैत्तिरीय उपनिषद में, ठीक है। और ब्रह्मानंदवल्ली का मतलब है आठवां अध्याय, यानी कि तैत्तिरीय उपनिषद का दूसरा अध्याय। और भृगुवल्ली जो कि तीसरा अध्याय है, यानी कि नवा प्रपाठक तैत्तिरीय आरण्यक का, तो उसमें जो पिता वरुण से भृगु जो हैं उनको ज्ञान की प्राप्ति किस प्रकार हुई ये आख्यान है। और बादरायण व्यास ने ब्रह्मसूत्र का आरंभ जो है वह इसी प्रकरण से किया है। तो याद आपको ये होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बन जाता है कि व्यास भाष्य जो है वेदों पर, तो उन्होंने सबसे पहले भाष्य किस पर लिखा था? तो उन्होंने तैत्तिरीय उपनिषद से अपना भाष्य शुरुआत किया था, भाष्य की शुरुआत की थी। और तैत्तिरीय उपनिषद के भी जो अंतिम अध्याय है भृगुवल्ली, वहाँ से उन्होंने सबसे पहले अपने भाष्य का लेखन जो है प्रारंभ किया था, ठीक है। चौथा जो उपनिषद है वो है kathopanishad, जो कि कृष्ण यजुर्वेद की कठ शाखा से संबंधित है, नाम से ही पता चल रहा है। और दो अध्याय हैं इसमें, और दो अध्यायों में छह वल्लियाँ हैं, प्रत्येक अध्याय में तीन वल्लियाँ। और यम नचिकेता का उपाख्यान है। आप ये सभी इस कथा से परिचित हैं कि जब जो नचिकेता के पिता हैं वाजश्रवा, वो बूढ़ी गायों को दान में देने लगे। तो नचिकेता ने उनसे पूछा कि आप मुझे किसे दान में दे रहे हैं, कि आपने इन सब बूढ़ी गायों को, ठीक है, उसमें बहुत अच्छा वर्णन वहाँ पर है कि दुग्ध दोहा निरिंद्रिय, ऐसी जो गायें हैं जिनका दूध निकाल लिया गया है और जो निरिंद्रिय हो गई है, मतलब किसी काम की अब नहीं है और बूढ़ी हो गई हैं, उन गायों को आप दान कर रहे हो, तो यज्ञ में तो अपनी प्रिय चीज़ को दान करना चाहिए, तो आप मुझे किसको दोगे? तो जब बार बार ये पूछा गया तो वाजश्रवा गुस्सा आ गया उनको और उन्होंने कहा कि जाओ मैं तुम्हें मृत्यु को देता हूँ। और नचिकेता जो है वहाँ से मृत्यु के पास चले गए, यम के द्वार पर चले गए। यम वहाँ पर नहीं थे तो तीन दिन तक उनको वहाँ पर प्रतीक्षा करनी पड़ी नचिकेता को, और तीन दिन बाद यम आए तो उन्होंने कहा कि आप तीन वरदान मांगो। तो पहला वरदान कौन सा मांगा नचिकेता ने? उन्होंने कहा भाई पिता की कोप की शांति हो जाए और जो उनको पाप लगा है वो इस पाप से जो है मुक्त हो जाए। दूसरा वरदान उन्होंने मांगा कि स्वर्गप्रद अग्निविद्या जो है, अग्निविद्या के बारे में मुझे बताइए। तीसरे वरदान, जब तीसरा वरदान उन्होंने मांगा जो कि आत्मतत्व का विषय था, उन्होंने कहा था कि मृत्यु के बाद क्या होता है मुझे इसके बारे में बताइए। तो इसके बारे में बताने से पहले यम ने जो है नचिकेता को बहुत सारे प्रलोभन दिए, ठीक है। इमा रामा सरथा सतुरिया, इस तरह से एक बहुत बढ़िया उसमें एक श्लोक है जिसमें बहुत सारे प्रलोभन उसको दे रखे हैं, नचिकेता को दिए हैं यम ने, कि सब कुछ, ये जितनी भी अप्सराएँ हैं, ये जितने भी स्वर्ग आदि है, पृथ्वी का राजपाट है, सब कुछ तुम ले लो, और जब तुम्हारा युद्ध होगा किसी के साथ तो मैं लड़ूंगा, तुम युद्ध भी नहीं करोगे, सब कुछ तुम ले लो, जो आपको चाहिए वो सब कुछ तुमको अवेलेबल कराऊंगा, लेकिन बस तुम ये मृत्यु के बाद क्या होता है ऐसा प्रश्न मत पूछो। तो नचिकेता ने कहा कि नहीं नहीं, ये सब चीज़ें जो है एक दिन नष्ट हो जाएंगी, अनित्य हैं, मुझे तो ऐसा ज्ञान चाहिए जो नित्य है, तो मुझे यही बताइए कि मृत्यु के बाद क्या होता है। जब परीक्षा में पास हो गए नचिकेता तो फिर यम ने जो है उनको आत्मतत्व विषयक ज्ञान दिया, ठीक है। यम ने रथ का रूपक देकर के शरीर आदि के साथ आत्मा के व्यावहारिक संबंध जो है निरूपित किया, जिसमें मन को उन्होंने सारथी कहा। इस तरह से अनेक अनेक वहाँ पे वर्णन, एक रथ रूपी पुरुष का वर्णन करके शरीर में हमारा जो कौन सा अंग उस रथ के किस अंग से संबंधित है, ऐसे करके वहाँ पे ज्ञान बता, उनको ज्ञान दिया है, ठीक है। तो प्रश्न भी कई बार आ जाता है कि रथ का ये अंग मनुष्य के किस अंग से संबंधित है kathopanishad के अनुसार। इसमें आत्मज्ञान के मार्ग को छुरे की धार के समान तीक्ष्ण बताया है कि जैसे छुरे को हम रख दें और तीखी धारा पर चलना उसकी आ, मुश्किल होता है, उसी प्रकार यह आत्मज्ञान है, बहुत बार सुनकर पढ़कर भी नहीं आता है, ठीक है। बहुत अच्छा उसमें ज्ञान दे रखा है, बहुत अच्छे से बता रखा है उसमें कि दो प्रकार की धाराएं हैं, श्रेय और प्रेय, और इस तरह से आपको श्रेय पर चलना है और या प्रेय पे चलना है। तो ये सब बड़ा अच्छा, आप kathopanishad पढ़ेंगे तो बहुत प्रभावित उससे आप होंगे, ठीक है। क्षुरस्य धारा निशिता दुरत्या, इस तरह से इसमें उनको बता रखा है नचिकेता को, किसने? यम ने। अगला जो उपनिषद है वो है श्वेताश्वतरोपनिषद, और वह भी कृष्ण यजुर्वेद की शाखा से संबंधित है। सांख्य दर्शन के मौलिक सिद्धांत इसमें प्रतिपादित हैं, ठीक है। सांख्य दर्शन और वेदांत का समन्वय इसे हम कह सकते हैं। इसमें छह अध्याय हैं। छह अध्यायों में किस तरह का वर्णन किया गया है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। पहले अध्याय में हमें ब्रह्म की व्यापकता, साक्षात्कार के उपाय, मिलते हैं, ठीक है। ध्यान निर्मथनाभ्यासात देवम पश्येन निगूढ़वत, इस तरह का वर्णन वहाँ पर किया गया है। दूसरे अध्याय में योग का वर्णन है, ठीक है। तीसरे अध्याय में रुद्र का वर्णन है, सर्वव्यापी स भगवान तस्मात् सर्वगतः शिवः, इस तरह से रुद्र और शिव की सामन का सामंजस्य वहाँ पर, मतलब एक ही व्यक्ति हैं, रुद्र और शिव अलग अलग नहीं है, क्योंकि रुद्र देवता का वर्णन तो हमें मिलता है वेदों में, शिव नहीं वहाँ पर नाम मिलता, लेकिन बाद में इन दोनों को एक ही कहा गया, तो यहाँ पर ये हमें वर्णन मिलता है, ठीक है। चौथे अध्याय में अजामेकाम लोहित शुक्ल कृष्णाम, जिसकी कि अलग अलग वेद ने मतलब अलग अलग दर्शन ने अपने हिसाब से अलग अलग इस मंत्र की व्याख्या की है। तो ये एक बहुत ही दार्शनिक जो सूक्त है हमें, जो ये ऋचा है ये हमें यहाँ पर मिलती है, ठीक है। अजामेकाम लोहित शुक्ल कृष्णाम बहुवी प्रजा सृजमाना स्वरूपा, इस तरह से है ये। सांख्य का द्वैतवादी सिद्धांत भी इसमें होता है और न्याय वेदांत वाले भी इसमें जो है अपने सिद्धांत को प्रतिपादित करते हैं। पांचवें अध्याय में स्थूल स्थूलानि सूक्ष्माणि बहूनि, इस तरह से मतलब परमात्मा के जीव रूप में शरीर धारण करने का वर्णन यहाँ पर किया गया है। और छठे अध्याय में एक रूप में ब्रह्म का वर्णन किया गया है और पूर्ण रूप से ये जो उपनिषद है, ये जो श्वेताश्वतर उपनिषद, ये पूर्ण रूप से कैसा है, पद्यात्मक है, ठीक है। अब बात करते हैं मैत्रियणी मैत्रायणी उपनिषद की। तो ये सात प्रपाठकों में, प्रपाठक माने अध्याय, सात प्रपाठकों में विभाजित है और सांख्य सिद्धांत योग के छह अंग और हठ योग का वर्णन इसमें किया गया है। राजा बृहद्रथ तथा ऋषि शाकटायन का संवाद इसमें है और प्रकृति के तीन गुणों का उद्भव ब्रह्मा, विष्णु और रुद्र यानी कि शिव से यहाँ पर बताया गया है। और उसके बाद जो वेद है अगला जो उपनिषद है वो है महानारायणी उपनिषद। यह कृष्ण यजुर्वेद के तैत्तिरीय आरण्यक का दसम प्रपाठक है, जिसे कि महानारायण उपनिषद के नाम से जाना जाता है और नारायण को इसमें परम तत्व के रूप में वर्णित किया गया है। ये थे यजुर्वेद के उपनिषद, ठीक है। अब सामवेद के उपनिषदों की बात करते हैं तो सामवेद का एक उपनिषद है छांदोग्य उपनिषद। तवलका तलवकार शाखा के छांदोग्य ब्राह्मण का अंतिम जो आठ अध्याय हैं उनको तलवकार यानी कि उनको छांदोग्य उपनिषद के नाम से जाना जाता है। ये आठ अध्याय जो हैं ये एक सौ चौवन खंडों में विभाजित हैं। श्वेतकेतु के पिता उद्दालक आरुणि द्वारा ब्रह्म विद्या का उपदेश इसमें दिया गया है। मुख्य वचन कौन कौन से हैं इसमें जो याद रखने वाले हैं, मुख्य जो वेद वचन है, उपनिषद वचन है, जैसे कि सर्वम खलविदम ब्रह्म तत्वमसि, ये जो महावाक्य हैं, यो वै भूमा तदम तदमृतम अथ यदल्पम तन्मर्त्यम, ये जो वर्णन है, ये जो वाक्य हैं, ये छांदोग्योपनिषद से लिए गए हैं, ठीक है। दहर विद्या का वर्णन जो है करके यहाँ पर प्रजापति और उनके दो शिष्यों यानी कि इंद्र और विरोचन, उनका आख्यान भी यहीं हमें मिलता है। तो इंद्र और विरोचन का आख्यान हमें कहाँ मिलता है? छांदोग्योपनिषद में। सर्वम खल्विदम ब्रह्म तत्वमसि, ये वाक्य हमें कहाँ मिलते हैं? छांदोग्योपनिषद में। तो ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है याद रखने के लिए, क्योंकि इनका सामान्य परिचय ही हमें वहाँ पर कहा गया है। तो सामान्य परिचय में यही सब चीज़ें आएंगी कि कितने अध्याय हैं, कितने भागों में विभक्त है, मुख्य रूप से वाक्य कौन कौन से वर्णित हैं, कहाँ कौन से अध्याय में कैसा वर्णन है, और किस आरण्यक का या किस ब्राह्मण का भाग जो है ये उपनिषद है। यही बातें हमें सामान्य रूप से जाननी होती हैं। जब विशेष बातें जाननी होंगी तो विशेष बातों को जानने के लिए, क्योंकि नेट में आप क्या कर दिया है उन्होंने हर भाग के दो भाग कर दिए हैं, मतलब हर विषय के दो भाग कर दिए हैं। वेद के दो भाग कर दिए, एक है सामान्य परिचय जिसमें कि हमें ये सब पढ़ रहे हैं सामान्य परिचय के बारे में आजकल, और एक है विशिष्ट भाग जिसमें कि उन्होंने विशिष्ट सूक्त लगा रखे हैं और उन सूक्तों के बारे में भी हम वीडियो डाल रहे हैं। तो सूक्त जो हो जाएगा विशिष्ट भाग हो जाएगा, उसमें सूक्तों से विषय प्रश्न आएंगे। सामान्य भाग में यही प्रश्न बनते हैं, परिचयात्मक वर्णन क्या है, तो वही अभी हम सामान्य परिचय जान रहे हैं। विशिष्ट भाग में जो सूक्त लगे हैं तो उनको भी आप वैदिक सूक्त प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वैदिक सूक्त नाम से वहाँ पर एक फोल्डर बना हुआ है, उसमें आपको सूक्त मिलेंगे। और वैदिक काल का वैदिक साहित्य का सामान्य परिचय ऐसा कोई वहाँ पर होगा तो उसमें आप जो है आपको ये सारी वीडियोज़ मिलेंगी। प्लेलिस्ट में जाके आप सभी फोल्डर्स को देख सकते हैं, किसी भी टॉपिक से संबंधित यदि आपको वीडियो चाहिए तो। ठीक है। केनोपनिषद की बात करते हैं। सामवेद की जैमिनीय शाखा से संबद्ध यह उपनिषद है। इसके अन्य नाम है तलवकार और जैमिनीय उपनिषद। प्रथम मंत्र इसका है केनेशितम पतति प्रेषितम मन है, इसीलिए केन इसमें प्रथम शब्द है, इसीलिए केनोपनिषद इसका नाम पड़ा है। चार खंड हैं, चौंतीस मंत्र हैं। हेमवती उमा आख्यान इसी उपनिषद में है। ब्रह्म का रहस्यमयी स्वरूप, ठीक है, यानी कि अविज्ञात विजानताम विज्ञातम अविजानताम, इस तरह से रहस्यात्मक वर्णन जो है ब्रह्म के विषय में यहाँ पर किया गया है। अथर्ववेद के उपनिषदों की बात करें तो तीन उपनिषद हैं अथर्ववेद के, प्रश्नोपनिषद, मुंडकोपनिषद और मांडुक्योपनिषद। प्रश्नोपनिषद जो है वह अथर्ववेद की पैपलाद शाखा से संबंधित है। इस उपनिषद में महर्षि पिप्पलाद से छह ऋषि अध्यात्म विषयक जो है वर्णन प्रश्न जो है पूछते हैं और प्रत्येक खंड में महर्षि जो है एक एक प्रश्न का उत्तर देते हैं। छह प्रश्न पूछने वाले ऋषि कौन हैं? पहला जो प्रश्न पूछते हैं वह है कबंधी कात्यायन, दूसरा प्रश्न पूछने वाले हैं विदर्भ पुत्र भार्गव, तीसरा प्रश्न पूछते हैं आश्वलायन, चौथा प्रश्न पूछते हैं गार्ग्य, पांचवा पूछते हैं सत्यकाम और छठा प्रश्न पूछते हैं सुकेशा भारद्वाज। और हर अध्याय में जो है हर प्रश्न का जब एक एक प्रश्न का जवाब दिया गया है। प्रथम प्रश्न क्या है, ये प्रश्न अगर पूछते हैं तो आपको याद होना चाहिए कि कुतो हवा इमाह प्रजा प्रजायन्ते, ये जो है पहला प्रश्न है, ठीक है, जो कि पूछा है कबंधी कात्यायन ने। अब इसका जो दूसरा उपनिषद है अथर्ववेद का, वो है मुंडकोपनिषद। मुंडकोपनिषद जो है अथर्ववेद की शौनक शाखा से संबंधित है और शिरोव्रतम विधिवत यस्तु चीर्णम, ये जो है अधिकारी है इसको पढ़ने का, या फिर जिसने शिरोव्रत लिया हो वो इसको पढ़ने का अधिकारी बतलाया गया है। तीन मुंडक हैं इसमें, प्रत्येक मुंडक में दो दो खंड हैं और ब्रह्मा द्वारा अपने ज्येष्ठ पुत्र अथर्वा को अध्यात्म शास्त्र का उपदेश जो है दिया गया है। इसमें परा और अपरा विद्या का निरूपण इसमें किया गया है। मुख्य वचन कौन कौन से हैं इसके? अथ परायया तदक्षरमधिगम्यते, ये जो है सब मुंडकोपनिषद से लिए गए हैं। द्वा सुपर्णा सयुजा सखाया, ठीक है, ये द्वैतवाद का निर्देश जहाँ पर दिया गया है, ये ये भी बहुत रहस्यात्मक वर्णन जो है या विश्लेषणात्मक वर्णन अलग अलग दर्शन अलग अलग प्रकार से जिसका, जिसकी व्याख्या करता है, ये जो वर्णन है ये मुंडकोपनिषद में हमें मिलता है। सत्यमेव जयते नानृतम सत्येन पंथा विततो देवयान है, ये भी मुंडकोपनिषद का है। और ब्रह्मविद ब्रह्मैव भवति, ब्रह्म को जानने वाला ब्रह्म ही या ब्रह्म जैसा ही बन जाता है, यह भी कहाँ हमें मिलता है? मुंडकोपनिषद में ही मिलता है। ठीक है, अब जो अंतिम उपनिषद है अथर्ववेद का, और upnishadon ki Sankhya में भी यदि हम देखें तो वो है मांडुक्य उपनिषद, अथर्ववेद का है। केवल बारह गद्यात्मक मंत्र इसमें है, तो लघुकाय बहुत है, छोटा उपनिषद है। ओंकार की महत्ता का वर्णन इसमें किया गया है, सर्वम ओंकार एवं कहा गया है। और अयम आत्मा ब्रह्म सो अयम आत्मा चतुष्पात, ये इसमें मुख्य इसका वर्णन है। और ये जो है इन बारह मंत्रों को आधार मानकर गौड़पाद ने मांडुक्य कारिका नाम से एक ग्रंथ लिखा है, जिसमें दो सौ पंद्रह पद्य हैं कुल मिलाकर, चार अध्यायों में ये विभक्त है। दिल्ली विश्वविद्यालय में एमए के सिलेबस में भी शायद ये लगा हुआ है। ठीक है, दर्शन यदि आप लेते हैं तो वहाँ शायद ये लगा हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से उपनिषदों के बारे में हमने जाना। अब थोड़ा सा जो अन्य बातें हैं इनके विषय में वो जान लेते हैं। विंटरनिट्स जो है उन्होंने उपनिषदों को दार्शनिक कविता कहा है। मुगल राजकुमार दारा शिकोह, ठीक है, दारा शिकोह कौन थे? औरंगजेब का भाई था दारा शिकोह, ठीक है, तो औरंगजेब ने मरवा दिया था इसको सत्ता हथियाने के लिए। तो वो जो था वो बहुत दार्शनिक व्यक्ति था और बहुत ही विकास जो है भारतीय जो ग्रंथ हैं उनका इस काल में हुआ। विकास क्या हुआ, मतलब इसने उसको ट्रांसलेट करवाया फ़ारसी में और फिर प्रचार उनका करवाया। ठीक है, तो बहुत प्रभावित था ये भी भारतीय ज्ञान परंपरा से। तो ये मुग़ल राजकुमार दारा शिकोह जो है ये पंद्रह सोलह सौ छप्पन से सत्तावन ईस्वी तक ये रहा था। लगभग पचास उपनिषदों में का इसने फ़ारसी में अनुवाद करवाया था। ठीक है, और फ्रेंच यात्री बर्नियर इन अनुवादों को फ्रांस ले गया और वहाँ उसने लैटिन भाषा में इनका अनुवाद किया। ठीक है, और औपनिषद नाम से विख्यात वहाँ पर यह हुआ। इस तरह से पाश्चात्य लोग जो हैं वो हमारे भारतीय उपनिषदिक ज्ञान से जो है परिचित हुए। तो ये कुछ मुख्य बातें थी जिनके विषय में हमने जाना। अगले वीडियो में हम वेदांग के बारे में पढ़ेंगे और वेदांगों का वर्णन जो करके वहाँ पर वेदांगों के बारे में संक्षिप्त रूप से जानने का प्रयास करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, और यदि यह वीडियो किसी भी तरह से आपको प्रभावकारी लगती है, थोड़ा सा भी नॉलेज यदि इससे आपको मिली है तो लाइक कीजिए, कमेंट ज़रूर कीजिए अपने, और शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप उससे लाभान्वित हो पाएँ। तो नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, अपना ध्यान रखिए।